कि मैं आज में बनाने जारी हूं अंडे काम कीमा उसके लिए में पाच बालेग ले लिए इसको भी कर्दुकस कर देंगे वन टेबल इसको नतरक लहसुन का पेस्ट है आज में नमक एक वण टीज प्याज ली ती इसको फ्राय कर लिया है एक चोटे सा टमाटा चोटा सा तीन हरी मिच इसका हम पेस्ट बना लेंगे चलिए सबसे पहले इसका पेस्ट बना लेते हैं मैंने अंडी को कदू कस कल लिया हैं पाचु जो मैंने बॉय लेक किया थे बेक पैन में सबसे पहले हाफ कप आल डाल देंगे इसके बाद इसमें अधरक लहसुन का पेस्ट जाएगा एक मिनट के लिए अधरक लहसुन का पेस्ट हल्का सब भून लेंगे उसके बाद बागी का मसाला इसमें एक मिनट के लिए मैंने अधरक लहसुन का पेस्ट को भूना है अब इसमें मैंने धनिया मिल्शी नमप करम मसाला जो रखा है वो भी मिक्स कर दे रही है कि सारे मसालों को भी एक मिनट के लिए भूनना हो है कि पिनी फ्लेम को मीडियम टुलो रखा है मसाले जले ने मैं इसमें दो चमज पर इस पानी भी मिक्स कर दे रहे हूं मसाले नीचे से जले ने कि पिनी नोट लेम पर ही भूलना है इसको इसको मैंने जो यास और हरी मिर्ची टमादर का पेस्ट बनाया है वो मिक्स कर दे रहे हैं इसमें थोड़ा सा पानी मसाले का ही पानी मिक्स कर रहे हैं तीन से चार मिनिट के लिए सारे मसालों को अच्छे से भून देना है प्यार जाल रेडी फ्राई है इसलिए इसमें कच्छा पन नहीं है जादा देर भूननी की जरूरत नहीं है इसको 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 इस तरह से बुंदेव इसने किवा मिक्स कर देंगे अंडे कवने जो बनाया है तो जादा देर नहीं पखाना है जगपट बन जाएगा पानी मिलाना है पानी जादा नहीं मिक्स करना है इसको ड्राई ही बनाना है बुना वैसे ही वह फ्लेम पे एक मिनट के लिए पगालूंगी उसके बाद ही रेटी होगा मिनट बाद फ्लेम को आप कर देंगे उपर से धन्या की बत्तियां डाल देंगे और आठी के साथ यह बहुत यम्मी और टेस्ट्री लगेगा जट पट अंडे का कीमा बनका रेडी हो चुका है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लेए तो वीडियो को प्लीज लाइक कर करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अन्डे का कीमा बना कर इंजॉय करें थैंक यू करें अन्डे करें मेरी लाइक करें सु्छी हैं सब्सक्राइब